Friends welcome back to my channel cricket view. तो अभी अभी इसके पहले जो सीरीज़ हुई थी वो वेस्ट इंडीज़ की थी मतलब आप गेस कर लीजिए अब ये कौन से महीने में स्टार्ट होने वाली है। तो ये फेब्रुवरी में स्टार्ट होगी इंडिया वर्सेस श्रीलंका की सीरीज़ 25 फरवरी टू 18 मार्च, जिसमें दो टेस्ट मुकाबले और तीन टी ट्वेंटी का मुकाबले अभी ऑफिशियल किए गए हैं। इसके आगे कुछ भी चेंज हो सकता है क्योंकि अभी बहुत पहले वीडियो बना रहा हूँ मैं, आईपीएल की लगभग पास में तीन चार महीने पहले वीडियो बना रहा हूँ। तो टेस्ट मुकाबले शुरू होगा। पहला टेस्ट मुकाबला 25 फरवरी साढ़े नौ बजे सुबह बेंगलोर में पहला मुकाबला है। दूसरा मुकाबला मोहाली में है, वो होगा 5 मार्च सुबह नौ बजे, साढ़े नौ बजे, माफ़ कीजिएगा नौ बजे तो टॉस होगा। फिर हो गए टी ट्वेंटी I मुकाबले शुरू, जो कि तेरह मार्च से हो गए। तेरह मार्च पहला मुकाबला शाम सात बजे मोहाली से लाइव होगा। फिर दूसरा मुकाबला पंद्रह मार्च को होगा टी ट्वेंटी मुकाबला इंडिया वर्सेस श्रीलंका का, जो कि धर्मशाला में होगा। धर्मशाला में मैच तो बहुत दिनों बाद होगा क्योंकि कोविड की वजह से भी हुआ नहीं। उसके पहले में मुझे याद नहीं आ रहा है कि कब हुआ था, 2017-18 में याद आ रहा है आखिरी मुकाबला धर्मशाला में। तीसरा मुकाबला लखनऊ में, वो होगा 18 मार्च को। बहुत इंटरेस्टिंग सीरीज़ हो सकती है क्योंकि अभी जो भी सीरीज़ हो रही है हर सीरीज़ में टी ट्वेंटी I तो ऐड कर दिए गए क्योंकि ये साल 2022 में वर्ल्ड कप भी है जो कि ऑस्ट्रेलिया में होना है, वही अक्टूबर नवंबर के टाइम पे ही होगा। और ये सीरीज़ भी इंडिया वन साइडेडली जीत सकती है क्योंकि श्रीलंका क्रिकेट बहुत डाउन है। और अभी बैक टू बैक सीरीज़ है इंडिया के लिए। अभी फ़िलहाल तो चालू है इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड की सीरीज़ जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। इसके बाद सत्रह दिसंबर से फिर इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका की सत्रह दिसंबर से वो चलने वाली है लगभग छब्बीस जनवरी तक। छब्बीस जनवरी से इंडिया की छः छब्बीस जनवरी के बाद छः फरवरी से बीस फरवरी तक चलेगी इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ की सीरीज़। फिर पच्चीस फरवरी से अठारह मार्च तक चलेगी इंडिया वर्सेस साउथ श्रीलंका की सीरीज़। और उसके बाद 9 जून से 19 जून तक इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका की भी सीरीज़ चलने वाली है। उसका भी मैं आपको स्केड्यूल अभी अगली वीडियो में बता दूंगा, मतलब एक और वीडियो मैं अभी बना रहा हूँ उसके स्केड्यूल की, वो पता नहीं मैं कब डालूंगा, पर आप देखिएगा ज़रूर वो वीडियो भी। और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।